अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं कि अगर ऐसा हो कि हमारे पास बहुत ज़्यादा डेटा हो जाता है, हम पिछले दो तीन वीडियोस में इसी के हवाले से बात कर रहे हैं कि डेटा की जो कसीर तादाद होती है उसमें अक्सर औक़ात हमें समझ नहीं आ रहा होता कि किस पैरामीटर का या किस वेरिएबल का इफ़ेक्ट अच्छा हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है हमारा जो जिस चीज़ को हम प्रिडिक्ट करना चाहते हैं उसके अंदर। तो ये चीज़ होती है वो बहुत ज़्यादा अहम होती है, क्योंकि अगर मैं बहुत ज़्यादा यूज़लेस वेरिएबल्स उठा कर ले आऊँ और उससे प्रिडिक्ट करना शुरू कर दूँ तो मेरा जो मॉडल है उसकी रीडेबिलिटी, उसकी रिलायबिलिटी, उस पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मार्क उठ सकता है और मेरी कंप्यूटेशनल पावर भी ज़्यादा लगेगी और मुझे फ़ायदा भी कुछ नहीं होगा। इसलिए इस सिचुएशन में हमारे काम आता है dimensionality रिडक्शन की एक टेक्निक जिसको हम कहते हैं principal component analysis, जिसको आज हम देखेंगे कि PCA क्या होता है। आम ज़ुबान में उसको हम PCA कहते हैं। और हम ये देखेंगे कि PCA जो है उसको हम किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके पीछे छुपी हुई जो mathematical concepts हैं वो कौन से हैं। आपने PCA के मुतालिक ये सुना होगा कि वो बहुत ज़्यादा वेरिएबल्स को कम करके हमें ये बता रहा होता है कि किस वेरिएबल का इफ़ेक्ट और असर ज़्यादा है और हमें उसी को अगले मॉडल में लेकर आना चाहिए। अब यहाँ पर सिर्फ PCA ये काम नहीं करता, बल्कि हीट मैप्स, टी स्नी प्लॉट्स और बहुत सारी चीज़ें जो ये वाले काम करती हैं। तो आज हम ये देखेंगे कि PCA ये वाले काम किस तरह करता है और हम शुरू बहुत आराम से टू डायमेंशन में लेकर चलेंगे और उसको हम एक्सटेंड भी कर सकते हैं थ्री डायमेंशन में और वो सब चीज़ें देखते हैं। चलें शुरू करते हैं। तो शुरू हमने यहाँ से करना है कि मेरे पास ये स्कोर है मैथ का और machine learning का टेस्ट, और यहाँ पे मेरे पास छः स्टूडेंट्स हैं। अच्छा, यहाँ पर machine learning की और जो मैथ्स की क्वेश्चन की बात है उससे अगर हट के मैं यहाँ पर एक बात करूँ कि अक्सर बहुत ऐसा होता है, जो PCA की इम्पोर्टेंस की बात एक है वो ये है कि डेटा के अंदर हम क्लास में अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो हम जब उनको एनरोल करते हैं, जब एडमिशन होता है उस वक्त हम ये कहते हैं कि सबकी एक ही किस्म की उनकी हमने एक स्क्रीनिंग टेस्ट रखा हुआ था, उस सब बच्चों ने जो पास होकर आ गए क्लास में वो सब ज़हीन हैं, ठीक है। तो अब वो सब ज़हीन हैं, हमें कैसे पता चलेगा कि उनमें से ये पर्टिकुलर बच्चे जो हैं वो मैथ्स में अच्छे हैं, ये पर्टिकुलर बच्चे जो हैं वो machine learning के अंदर अच्छे हैं। तो इस तरह की चीज़ों को अगर उनके दरमियान में कोई सर्टन क्लस्टर बनता हुआ नज़र आ रहा है तो वो भी हम प्रिंसिपल कंपोनेंट के थ्रू निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एग्जांपल ली है, या मैंने सिर्फ दो अभी लिए हैं कॉलम, यानी कि दो टेस्ट के स्कोर इसलिए लिखे हैं ताकि हम छोटे एग्जाम्पल से शुरू करें, अपने कॉन्सेप्ट बिल्ड करें और उसके बाद उसको हम थ्री डी फोर डी में तब्दील कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास छः स्टूडेंट हैं और मेरे पास मैथ का स्कोर है और machine learning का स्कोर है। अगर मैं इसको प्लॉट करके देखूँ तो वो कुछ इस तरह का बनेगा, यानी कि पहले तीन स्टूडेंट्स हमें यहाँ पर एक क्लस्टर में नज़र आ रहे हैं और दूसरे जो चार पाँच छः स्टूडेंट हैं वो हमें इस तरह नज़र आ रहे हैं। इस तो इसका ये मतलब हो कि कोई हिडन पैटर्न यहाँ पर मौजूद था जो कि हमें नज़र आ रहा है। हम जैसे हमने प्लॉट किया तो वो हमें नज़र आ जाएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम प्लॉट करते हैं तो फ़ौरन से हमें वो पैटर्न नज़र नहीं आता, लेकिन जैसे हम उसके ऊपर PCA लगाते हैं तो वो जो पैटर्न है वो हमें नज़र आना शुरू हो जाता है और उससे हमें बहुत फ़ायदा होता है कि इस डेटा के अंदर डिफरेंट किस्म के ग्रुप्स मौजूद हैं और हमें उनको उसी तरीके से पढ़ना चाहिए और उसका उसी तरीके से हाइपोथेसिस जनरेट करना चाहिए। अब हम ये वाली बात करेंगे कि अगर हमारे पास इस तरह का डेटा मौजूद है उसका PCA कैलकुलेट किस तरह करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम पहले सबसे एवरेज निकाल लेंगे। एवरेज किस तरह निकालेंगे कि यहाँ पर हर पॉइंट है जिसका मैथ स्कोर है, जैसे ये वाला पॉइंट है उसका मैथ्स का स्कोर कोई सर्टन है, ये वाला पॉइंट है, ये स्टूडेंट है उनका मैथ्स को सर्टन है, तो मैथ के हवाले से भी उसका एवरेज निकालेंगे और machine learning के हवाले से भी, यानी कि वाई एक्सिस पे कौन सी वैल्यूज़ आ रही है उनका एक एवरेज निकाल लेंगे। जब हमने उनका एवरेज निकाल लिया, यानी कि एवरेज machine learning स्कोर क्या है और एवरेज मैथ स्कोर क्या है, जब हमने उन दोनों को देखा तो हमारे पास एक पॉइंट आ जाएगा इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में जो कि एवरेज स्कोर को रिप्रेजेंट कर रहा होगा machine learning की और मैथ के स्कोर को। इस पॉइंट पे जब हमने PCA कैलकुलेट करना है तो मुझे डेटा की ज़रूरत नहीं है, अब हम ग्राफ से ही समझेंगे सब कुछ, इसको हम थोड़ा सा मज़ीद रिफाइन करके देख लेते हैं। अब यहाँ पर ये डेटा हमारे पास आ गया, हमने एवरेज स्कोर निकाली है। सबसे पहला स्टेप ये होता है कि हम क्या करेंगे, इस डेटा को उठा के शिफ्ट कर लें ओरिजिन के ऊपर। मैंने इसको शिफ्ट कर लिया। शिफ्ट करने से इसकी जो असल में कॉन्टेक्स्ट है वो तब्दील नहीं हुआ। किस तरह, क्योंकि ये वाला जो पॉइंट्स थे वो हाई स्कोरर थे और यहाँ पर भी ये हाई स्कोरर ही है। ये वाले पॉइंट्स थे वो लो स्कोरर थे और ये अभी भी लो स्कोरर ही है। ये ओवरऑल लो स्कोरर नहीं है, लेकिन किसी एक सब्जेक्ट में उनके कम नंबर आए तो इसलिए ये थोड़े से नीचे, और इनका जो डिस्टेंस है आपस में वो भी सेम है। तो इनको इनके एक्सिस पर हमने आगे पीछे किया है, उसका इनके कॉन्टेक्स्ट में डिफरेंस नहीं आया। ये बात बहुत अहम है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप हमने यहाँ पर क्या कर लिया, सबसे पहला स्टेप हमने किया कि हमने एवरेज निकाला और हमने उनकी जो एवरेज था उसको ओरिजिन पर ले गए, उसको शिफ्ट कर लिया और इसमें अभी तक किसी किस्म का कोई कॉन्टेक्स्ट में तब्दीली नहीं आई। नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि यहाँ पे मैं एक लाइन फिट करूँ, वो जो लाइन है वो ओरिजिन में से पास होनी ज़रूरी है, ठीक है, यानी कि एवरेज स्कोर जो था उसमें से पास होना ज़रूरी है। अब जो लाइन हम फिट करते हैं उसका आम और क्लासिक तरीका तो यही होता है कि जो रेजिडुअल है वो कम से कम हो जाए, यानी कि इस लाइन का इस ये पॉइंट से इनके जो डिस्टेंस है वो कम से कम होता रहे, ठीक है। तो हम इस तरह करते हैं कि ये वाला जो पॉइंट है इनका यहाँ पे प्रोजेक्शन इस लाइन के ऊपर ले लेता है, यानी कि इस लाइन का अगर मैं इसको देखूँ साया इस लाइन के ऊपर क्या पड़ रहा है तो वही आ गया, इस लाइन का साया यहाँ पर ये आ रहा था, इस लाइन का इस पॉइंट का ये आ गया, सॉरी पॉइंट का लाइन का नहीं, और ये इस तरह यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स था उनका क्या प्रोजेक्शन इस लाइन पर पड़नी थी वो हमने देख ली।
अब जैसा कि मैंने कहा कि हम ये देखते हैं, क्लासिक तरीका हमारा ये होता है कि जो पॉइंट्स हैं इस लाइन का डिस्टेंस कम से कम होता जाए, और दूसरा तरीका ये होता है ओरिजिन से इस पॉइंट का डिस्टेंस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा होता जाए। जिस तरह ये वाला पॉइंट, ये पॉइंट है सर्टन और ये लाइन है, जितना इसका डिस्टेंस कम होगा ऑब्वियसली ओरिजिन से उसका डिस्टेंस बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पर हम इस डिस्टेंस की बात करेंगे जो ओरिजिन से है। अगर मैं इसको विजुलाइज करने की कोशिश करूँ, यहाँ पर ये वाला डिस्टेंस था वो यहाँ से यहाँ आ रहा था, और अगर मैं इसको थोड़ा सा स्प्लिट करके देखूँ, थोड़ा सा रोटेट करके देखूँ, तो डिस्टेंस जो है वो बढ़ गया मज़ीद। इसलिए हम ये वाला देखेंगे कि दोनों बिल्कुल सेम बातें हैं, या मैं पॉइंट का लाइन से डिफरेंस कम देखूं या मैं पॉइंट का ओरिजिन के साथ जो डिफरेंस है वो ज़्यादा देखूं। तो यहाँ पर हम डिफरेंस जो ज़्यादा वाली बात है उसको यहाँ पर डी वन कह देते हैं, यानी कि इस पॉइंट का जो पहला पॉइंट था उसका डिफरेंस ओरिजिन के साथ डी वन, इसी तरीके से दूसरे पॉइंट का डिफरेंस ओरिजिन के साथ D two and so on. तो यहाँ पे हमारे पास छः पॉइंट्स हैं, उनको हमने कह लिया है कि ये हमारे पास सिक्स पॉइंट्स हैं, हम इसको मैक्सिमाइज़ करना चाहते हैं और ये स्क्वायर डिस्टेंसेस हैं। अब इनको स्क्वायर करने का क्या यहाँ पर नौइयत या क्या इसके पीछे एनालॉजी है, वो ये है कि हम स्क्वायर इसलिए करते हैं जब हम रेजिडुअल्स को स्क्वायर कर रहे होते हैं, जो पॉजिटिव नेगेटिव के इफेक्ट होते हैं और उनकी इंटरप्रेटेबिलिटी होती है वो ख़त्म ना हो जाए, इसलिए हम यहाँ पर इसको स्क्वायर करें जस्ट लाइक रेजिडुअल्स। और यहाँ मैंने sum of square of distances को नाम दे दिया। तो हमारा टारगेट ये है कि हम इसको मैक्सिमाइज़ करें और हमारे पास ये एक लाइन फिट हो गई है, ये लाइन फिट हो गई है जिसमें ये सारे पॉइंट्स के डिस्टेंस जो है वो मैक्सिमाइज हो गए, और ये हमने निकाल लिया है अपना P C one, principal component one. P C one से क्या मुराद है? ये पी सी वन हमने निकाला है मैथ्स का, P C one principal component for mathematics. अब ये मुझे क्या बता रहा है कि यहाँ पर इसकी स्लोप लाइन की क्या है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, जिससे मुझे ये पता चला कि अगर हम फोर यूनिट जाते हैं मैथ की डायरेक्शन में तो वन यूनिट हम अचीव करेंगे machine learning की डायरेक्शन में, यानी कि इस पॉइंट में जो वेरिएबिलिटी है वो मैथमेटिक्स में ज़्यादा है। अगर चार स्कोर किसी बच्चे के मैथ्स में ज़्यादा आते हैं तो वो एक स्कोर machine learning में अचीव कर रहा है ऑन एवरेज। और अगर मैं इस चीज़ को देखूँ तो हम यहाँ पे एक रेसिपी के तौर पर इसको देख सकते हैं कि चार पार्ट हमने machine learning, चार पार्ट मैंने मैथ्स के लेने हैं और एक पार्ट मैंने machine learning का लेना है, और इसको हम लीनियर कॉम्बिनेशन कहते हैं। Four times maths plus one times machine learning. This is how we can get the linear combination for our P C one, यानी कि principal component for our mathematics. ठीक है, तो ये हमने निकाल लिया। अब यहाँ पर एक चीज़ बहुत अहम है, वो ये है कि जब हम फोर यूनिट वन और फोर यूनिट मैथ्स में और वन यूनिट machine learning में जाते हैं तो हम एक सर्टन पॉइंट अचीव कर रहे हैं यहाँ पर इस लाइन के ऊपर।
वो सर्टन पॉइंट अगर मैं ओरिजिन से उसकी तरफ आऊँ तो वो इसी तरह से होगा जब हम पाइथागोरियन थ्योरम में सॉल्व करते थे। जैसे कि ये ट्रायंगल आपको याद होगी कि जो ए है यहाँ पर असल में ये फोर है, ये जो राइट एंगल बन रहा है ए और बी के दरमियान में, तो बी की यहाँ पर वैल्यू वन है। मुझे ये सी निकालना है और सी निकालने के लिए ये हमारे पास फॉर्मूला होता है A square plus B square is equal to C square. A की जगह अगर मैं चार पुट करूँ, बी की जगह अगर मैं एक पुट करूँ, तो मेरे पास यहाँ पर आ जाएगा फोर पॉइंट वन टू। यानी कि जो ये वेक्टर है ओरिजिन से लेकर उस सर्टन पॉइंट तक जिस पर मैंने जाना है वो मुझे बता रहा है दिस इज़ फोर पॉइंट वन टू। अब क्योंकि हम पी सी वन में तो इसकी खुद की कुछ रिस्ट्रिक्शंस होती हैं और कुछ रिफाइंड चीज़ें होती हैं, उसके लिए हम क्या करेंगे, मुझे यहाँ पर एक यूनिट वेक्टर चाहिए, यानी कि ऐसा वेक्टर जिसकी वैल्यू सिर्फ वन हो। तो हम क्या करेंगे, इस फोर पॉइंट वन टू को डिवाइड कर देंगे, यानी कि फोर को भी फोर पॉइंट वन टू को फोर पॉइंट वन टू से डिवाइड करेंगे तो वन आ जाएगा। इसी तरीके से फोर को फोर पॉइंट वन टू से डिवाइड करेंगे और वन को वन पॉइंट वन टू से डिवाइड करेंगे तो मेरे पास ये आ जाएगी ratio zero point nine seven and zero point two four two. अब इसको डिवाइड करने से अगेन इनकी जो थी वैल्यूज़ उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ठीक है, इसलिए इसका जो वेक्टर है उसका साइज़ तो छोटा हो जाएगा zero point nine seven, zero point two four two, लेकिन असल में जिस पॉइंट पर हम पहुंचेंगे वो एग्जैक्टली वही होगा और जो हमने यहाँ पर कॉम्बिनेशन लिखा होगा वो भी उसी तरीके से हो जाएगा। जो रिलेटिव रेशियो है उन दोनों की वो बिल्कुल भी तब्दील नहीं होगी। Zero point nine seven and zero point two four two का असल में यही मतलब है कि चार स्कोर मैथ्स के जब ऐड होंगे तो एक यूनिट machine learning का ऐड हो जाएगा, और ये हम लीनियर कॉम्बिनेशन में पढ़ लिया हमने। तो जो भी हमने बात की है यूनिट वेक्टर की, वो असल में कहलाता है आइगन वेक्टर। और principal component analysis में ये जो चीज़ें अभी हम देखने शुरू की हैं, सबसे पहला कि लीनियर कॉम्बिनेशन हम बनाते हैं, दूसरा आइगन वेक्टर बहुत ज़्यादा अहम होता है। तो आइगन वेक्टर हमारे पास आ गया और वो कहलाता है यूनिट वेक्टर, क्योंकि उसका जो एब्सोल्यूट मैग्नीट्यूड है वो वन होता है, यानी कि वो एक डिस्टेंस ओरिजिन से दूर होता है। तो यहाँ तक हमने बात कर लिया पी सी वन की। अब मुझे पी सी टू निकालना है, यानी कि machine learning के लिए भी मुझे अब चाहिए कि वो कितनी वेरिएबिलिटी उसके अंदर आ रही है। उसके लिए सिंपली हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक परपेंडिकुलर लाइन बना देंगे। और यहाँ पर मैंने आपको ये भी बता दिया कि जो हमारे पास डिस्टेंस था फॉर पी सी वन, उसको हमने eigen vector for P C one लिख लिया हुआ है, क्योंकि सारा जो कॉन्सेप्ट है वो हमारा उसी डिस्टेंस से आया था जो हमने ओरिजिन से हर पॉइंट का मैक्सिमम किया हुआ था। नाउ फॉर पी सी टू हम सिंपल एक परपेंडिकुलर लाइन लेकर आएंगे जो उस पी सी वन वाली लाइन के नाइन्टी डिग्री एंगल पर होनी चाहिए। पी सी वन हमने निकाल लिया। पी सी वन हमने निकालने के बाद पी सी टू निकालना है, यानी कि P C for machine learning, principal component for the machine learning, और वो होना चाहिए नाइन्टी डिग्री पर जो हमने पी सी वन ऑलरेडी निकाला हुआ है। और इसमें हम मज़ीद किसी किस्म की ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत नहीं है और हमने इसको मज़ीद रोटेट नहीं करना।
जब इसको एज इट इज़ रखेंगे तो यहाँ पर क्योंकि ये इन्वर्स रिलेशन हो जाएगा उसका, इसका मतलब होगा कि अब फोर यूनिट अगर हम machine learning में जाते हैं तो हम माइनस वन मैथ्स में जाएंगे, तो ये इन चीज़ों को प्रिडिक्ट करेगा। हमारे पास इस तरह एक लीनियर रिलेशन इसका आ जाएगा, ठीक है, वो हमारे पास पर्टिकुलर लीनियर रिलेशन आ जाएगा और इसी तरीके से हमारे पास उसका आइगन वेक्टर आ जाएगा। अब बात ये आती है कि हमने पी सी वन और पी सी टू निकाल लिया। अगर मैं यहाँ पर पीछे जाऊँ, मैंने इस तरीके से पी सी वन और पी सी टू निकाल लिया। पी सी थ्री या पी सी फोर की ज़रूरत कब महसूस होगी? आपने हमेशा ये वाली बात याद रखनी है कि हमें कितने प्रिंसिपल कंपोनेंट्स चाहिए, इस बात पर इन्हिसार होता है कि आपके डेटा में कॉलम्स कितने हैं। यहाँ पर मेरे पास दो कॉलम थे तो हमने दो प्रिंसिपल कंपोनेंट्स निकाले थे। अब अगर मैं यहाँ पर एक पी सी थ्री निकालने की कोशिश करूँ तो वो P C three, P C one और पी सी टू के परपेंडिकुलर होना चाहिए। अगर मैं यहाँ पर उसको ड्रॉ करने की कोशिश करूँ तो वो नहीं होगा। इसका यह मतलब हुआ कि यहाँ पर एक और प्रिंसिपल कंपोनेंट की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास थ्री डायमेंशन में डेटा मौजूद है तो वहाँ पर आप तीन पीसीज निकालेंगे, यानी कि P C one, P C two and P C three, और उसके पी सी वन जब आप निकाल लेंगे, P C two should be perpendicular to P C one, और फिर हम वो उसकी लीनियर कॉम्बिनेशन निकालेंगे। और जब पी सी थ्री निकालेंगे तो P C three should be perpendicular to P C one and P C two. ये सब चीज़ें जो हैं वो हम इसी तरीके से आगे लेकर चलते जाते हैं और लीनियर कॉम्बिनेशन निकालते जाते हैं। ऑब्वियसली थ्री डायमेंशन के बाद हमारे लिए विजुअलाइजेशन, हम चीज़ों को जिस तरह विजुअलाइज कर रहे होते हैं वो मुश्किल हो जाता है। तो ये पीसीज जो हम निकाल रहे होते हैं प्रिंसिपल कंपोनेंट्स, वो इस चीज़ में रुकावट नहीं बनते। हमारे लिए उस चीज़ को विजुअलाइज करना अगर मुश्किल है लेकिन हम उसको निकाल फिर भी सकते हैं। हम Python में सिंपल principal component analysis है, उसके एक छोटा सा मॉडल डेवलप करते हैं, वो लगा लेते हैं, और बैक एंड पे सारा मैथमेटिकली जो हम चीज़ कर रहे होते हैं, हमारा चाहे डेटा बहुत ज़्यादा बड़ा है बहुत छोटा है, कॉलम्स कितने हैं नहीं हैं, वो उस चीज़ को खुद ही से ध्यान रखते हुए हमें जो भी सही तरीके से प्रोपोर्शंस बनती हैं वो निकाल के दे देता है। अच्छा, अब यहाँ पर ये चीज़ हमने दो पीसी निकाली हैं। अब हमने क्या करना है, जो machine learning की और मैथ्स की जो बेसिकली हमने कोऑर्डिनेट निकाला हुआ था उसको अब हमने कर देना एलिमिनेट, और ये पी सी वन और पी सी टू का ग्राफ को रोटेट कर देना इतना कि हम उसको एक्स और वाई की सूरत में देख सकें, क्योंकि दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर थे। जब हमने उसको रोटेट किया तो ये वहाँ पे इस तरह आ गया, और यहाँ पर हमारे पास जो पॉइंट्स थे जब हम उसको प्रोजेक्ट कर रहे थे लाइन पर दोनों के, तो उसको जब हम प्रोजेक्ट बैक करेंगे तो हमारे पास पॉइंट्स वहाँ पर पड़े होंगे। अब यहाँ पर हमने ये वाली बात देखी थी कि जो डिस्टेंसेस फॉर पी सी वन है वो हमने आइगन वेक्टर निकाल लिया था और ये चीज़ हमारे पास आ गई थी। अब हमने ये भी तो बताना है कि किस प्रिंसिपल कंपोनेंट का असर ज़्यादा है और कौन सा वेरिएबल ऐसा जिसको हमने लेकर आगे जाना चाहिए जो हमारा ज़्यादा वेरिएबिलिटी को बता रहा है।
क्योंकि हमारा मेन टारगेट तो ये है ना कि हम डायमेंशन रिड्यूस करना चाहते हैं, हम अपने पैरामीटर बहुत ज़्यादा हैं उनमें से वही आगे लेकर जाना चाहते हैं जिनका असर ज़्यादा है, हम जिस चीज़ को प्रिडिक्ट करना चाहते हैं। तो वो करने के लिए हमारे पास फार्मूला ये हो जाएगा कि हम जो हमारे पास डिस्टेंसेज आएंगे उसको एन माइनस वन से डिवाइड कर देंगे। हमने बात कर रहे हैं एन माइनस वन वाली, ये वीडियो के अंदर मौजूद है जब हम स्टैंडर्ड डिविएशन को पढ़ रहे थे और स्टैंडर्ड एरर को पढ़ रहे थे, ये सब videos statistics for data science की सीरीज़ के अंदर मौजूद है, वहाँ जाके आप उसको चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जब हम इसको इससे डिवाइड कर देंगे तो हम वेरिएशन फॉर पी सी वन और वेरिएशन फॉर पी सी टू निकाल सकते हैं, यानी कि वेरिएशन की सूरत में आएगी परसेंटेज की सूरत में, जैसे P C two seventeen percent of the variation बता रहा है और P C one eighty three percent of the variation बता रहा है। इसका यह मतलब हुआ कि जो मैथमेटिक्स वाला पोर्शन था उसके हवाले से या उसके इर्द गिर्द वेरिएशन ज़्यादा थी as compare to machine learning. Machine learning में इतनी वेरिएशन नहीं थी जो इस रेशो से हमें पता चल रही है। अब मैं अगर वो उस डेटा की तरफ दोबारा जाऊँ और देखूँ कि मेरे पास स्कोर किस तरह के थे, तो अब मेरे पास ये स्कोर आ गए हैं। अगर मैं इसको मैथ्स में क्या है 95, 88, 93 और एकदम से 19, 20 और 30, जबकि machine learning में 96, 79, 98, 70, 60 और 62। तो वेरिएशन machine learning में कम है जबकि मैथ्स में वेरिएशन ज़्यादा है। और ये हमें उस पीसी जो principal component analysis हमने किया उससे हमें ये पता चला कि जो रेशो है मैथ्स की वेरिएबिलिटी वो ज़्यादा है as compare to machine learning. जितने आपके पास कॉलम बढ़ते जाएंगे उसी हवाले से आपका प्रिंसिपल कंपोनेंट्स बढ़ते जाएंगे। और अब ये वाली बात आती है कि इससे हमें फ़ायदा क्या हो, जितना हम कॉलम बढ़ाते जाएंगे उतने प्रिंसिपल कंपोनेंट बढ़ते जाएंगे। ये रिडक्शन कहाँ पर हो रही है? रिडक्शन यहाँ पर होगी कि जब आपने यहाँ पर हमने एंड पर ये देख लिया कि कितना उनका असर हो रहा है, हम उसकी तरफ जाते हैं अभी, ये कि 17% है और 83% है। अगर तीन वेरिएबल्स हैं, एक 83% वेरिएशन बता रहा है, एक 4% वेरिएशन बता रहा है और एक 17% वेरिएशन बता रहा है, तो आपने वो दो ऐसे वेरिएबल्स को चुनना है जो ज़्यादातर वेरिएशन को बता रहे हैं। अगर एक variable 2% of the variation बता रहा है तो उसको स्किप कर देना बेहतर है, क्योंकि जो ज़्यादा वेरिएशन है 98% वो तो दो और वेरिएबल्स आपको बता रहे हैं। इसी तरीके से अगर ऐसा हो कि दो से तीन वेरिएबल्स की वेरिएशन या पीसी की जो वैल्यू वो एक ही हो, तो उसमें हम कंपेरेबिलिटी जो है वो चेक कर लेते हैं और इस हिसाब से अपने वेरिएबल्स डिसाइड करके नेक्स्ट स्टेप में लेकर जाते हैं। ये सारी चीज़ें थी जो निटी ग्रिटीज़ हम प्रिंसिपल कंपोनेंट में देखते हैं। समझ तो हमें आ गया है और इसको हम सिंपली Python में इम्प्लीमेंट करके भी उस कंपोनेंट की इक्वेशन को देख सकते हैं, विजुलाइज कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी तरीके से समझ आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।